आज हम बनाने वाले हैं गुब्बारे की तरह फूली फूली matar ki kachori. बहुत ही टेस्टी और बहुत ही जल्दी बन करके तैयार हो जाती है। हमने थोड़ी सी हरी मिर्च ली है और अदरक का टुकड़ा लिया है, चार पांच हमने लहसुन की कलियां ली हैं और एक कटोरी हमने भर करके मटर लिया है। जब आप इस ट्रिक से matar ki kachori बनाएंगे तो यकीन मानिए दोस्तों आपकी कचौड़ी बिल्कुल भी फेल नहीं होगी। यदि आप पहली बार भी बना रहे हो तो भी आपकी जो कचौड़ी है बिल्कुल परफेक्ट फूली फूली एकदम बिल्कुल खस्ता बन करके तैयार होगी। लेकिन आपको सबसे पहले ध्यान देना है कि जो हमने मटर लिया था, कच्चे मटर को थोड़ा सा हम कढ़ाई में डाल के इसको भून लेंगे, जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है और बहुत ही अच्छा आपका जो मटर है पिस करके तैयार हो जाता है। बहुत ज़्यादा देर तक नहीं आपको भूनना है, कम से कम आपको एक दो मिनट ही भूनना है। एक दो मिनट में ही यह मटर अच्छे से भून करके तैयार हो जाता है। हमें इसको बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, थोड़ा सा ही भूनना है। देखो जो हमारा मटर है अच्छे से भून करके तैयार हो चुका है। अब हम इसको एक मिक्सी के जार में डाल के पीस लेंगे। हमें इसको बारीक नहीं पीसना है। और जो हमने हरी मिर्च और अदरक का टुकड़ा और लहसुन की कलियां ली थी उसको भी हम डाल देंगे। यदि आप लहसुन प्याज ना खाते हो तो बिना लहसुन प्याज की भी यह कचौड़ी आप बना करके तैयार कर सकते हैं। और आप तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें कम या ज़्यादा कर सकते हैं। देखो हमने ढक्कन लगा करके इसको हम अच्छे से दरदरा पीस करके तैयार कर लेंगे। बारीक पीसने की इसकी ज़रूरत नहीं है। देखो इस तरीके से हमें इसको पीस लेना है। तो जो आपकी कचौड़ी है बहुत ही अच्छी एकदम मसाले से भरी हुई और गुब्बारे की तरह एकदम बिल्कुल खस्ता बन करके तैयार होगी। और कढ़ाई में हमने बिल्कुल ज़रा सा ऑयल डाला है, यानी कि छोटी चम्मच से आधी चम्मच ही हमने ऑयल डाला है। जब भी हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका था तो हमने इसमें साबुत जीरा डाल दिया था। जीरा डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। और हम इसमें थोड़ी सी हींग डाल देंगे। हींग भी, हींग का इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और डाइजेशन के लिए भी अच्छी होती है। देखो हम इस तरीके से हींग को भी डाल देंगे। यदि आपके पास पिसी हुई हींग हो तो आप पिसी हुई हींग को भी डाल सकते हैं, लेकिन हींग इसमें ज़रूर डालें। हींग का इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और जो हमने मटर को पीस करके रखा था उस मटर को हम इसमें डाल देंगे और धीमी गैस पर लगातार चलाते हुए इसको हम अच्छे से भून लेंगे। और इसमें हम बाइंडिंग के लिए थोड़ा सा बेसन डाल देंगे। बेसन डालने से जो हमारी कचौड़ी है, कचौड़ी बहुत ही अच्छी बिल्कुल मसाले से भरी हुई बनेगी। जब हमने इसमें बेसन डाला है तो गैस को हमें बिल्कुल धीमा ही करना है। धीमी गैस पर लगातार चलाते हुए हमें अच्छे से भून लेना है, जिससे जो हमारी बेसन है बेसन अच्छे से भुन जाए। और हमने इसमें थोड़ा सा हरी पत्ती डाल दिया है और इसको हम अच्छे से लगातार चलाते हुए भून लेंगे। यदि आप इसमें कुछ मसाले डालना चाहते हैं तो मसाले भी डाल सकते हैं।
और हम आपको एक बार याद दिला दें, यदि प्लीज़ यदि आपको हमारी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दें। हमने इसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया, नमक यानी कि टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दें और थोड़ा सा गरम मसाला डाल दें और हल्दी पाउडर डाल दें और थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल दें। और यदि आप इसमें लाल मिर्च पाउडर डालना चाहते हैं तो लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। मसाले भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें कम या ज़्यादा या फिर बिल्कुल भी न डालें, फिर भी जो आपकी कचौड़ी है बहुत ही अच्छी एकदम बिल्कुल टेस्टी बन करके तैयार होगी। और जो हमारा मसाला है अच्छे से मसाला बन करके तैयार हो चुका है। और जो हमने बेसन डाला था बेसन भी हमारा अच्छे से भून करके तैयार हो चुका है। जब तक हमारा मसाला ठंडा हो रहा है तब तक हम इसके लिए आटा लगा करके तैयार कर लेंगे। एक कप हमने यहाँ पर मैदा ली है। मैदा में हमने थोड़ी सी अजवाइन को हाथों से क्रश करके डाल दिया है और हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे और इसमें मोयम के लिए हम इसमें ऑयल डाल देंगे। इसमें बहुत ज़्यादा मोयम लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, थोड़ा सा ही आप इसमें मोयम लगा दें, यानी कि हमने छोटी चम्मच से दो तीन चम्मच ऑयल डाल दिया है और अच्छे से हम इसको मिक्स कर देंगे। देखो हमारा मोयम परफेक्ट लग करके उतने में ही तैयार हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के इसका आटा लगा करके तैयार कर लेंगे। हमें आटा बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं लगाना है, ना ही बहुत ज़्यादा सॉफ्ट लगाना है। नॉर्मल आटा लगा करके हमें तैयार कर लेना है। इस तरीके से हम धीरे धीरे पानी डालते हुए आटा को लगा लेंगे। लेकिन आटा लगाते समय आपको एक बार ध्यान देना है कि जब आपका आटा इस तरीके से लग जाए तो पाँच मिनट तक आपको आटा को अच्छे से गूंथना है, जिससे आपकी कचौड़ी बहुत ही अच्छी एकदम बिल्कुल फूली फूली बन करके तैयार होगी। इस तरीके से आप घड़ी में टाइमिंग लगा कर भी इसको इस तरीके से अच्छे से गूँथ सकते हैं। देखो हमने इस तरीके से अच्छे से इसको गूँथ करके तैयार कर लिया है। अब हम इसको कम से कम आधा घंटा के लिए ढक करके रख देंगे, जिससे जो हमारा जो मैदा है अच्छे से फूल जाएगी और हमारी कचौड़ी बहुत ही अच्छी एकदम बिल्कुल परफेक्ट बन करके तैयार होगी। देखो जब अच्छे से मैदा फूल जाती है तो कितनी अच्छे से तन रही है। आपको भी इसी तरीके से मैदा को सेट कर लेना है, तभी आपकी जो कचौड़ी है बिल्कुल एकदम बिल्कुल फूली फूली गुब्बारे की तरह बन करके तैयार होगी। अब हम इसकी बिल्कुल छोटी छोटी सी लोइयाँ तोड़ लेंगे। इसके हमें बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी लोई नहीं तोड़नी है, ना ही हमें मोटी कचौड़ी बनानी है। और देखो हम इतनी छोटी छोटी सी इसकी मसाले की लोइयाँ भी बना करके रख लेंगे और थोड़ा सा हमने आटा की लोई भी ले ली है, इसको हम थोड़ा सा बेल लेंगे। चारों साइड से एक जैसा हमें इसको बेल करके तैयार करना है, ना हमें कहीं मोटी रखनी है, ना ही हमें कहीं पतली रखनी है। देखो ये हमारी छोटी सी पूड़ी बन करके तैयार हो चुकी है और थोड़ी सी जो हमने मसाले की लोई बनाई थी इस तरीके से लोई को चारों तरफ से हम इसमें पैक कर देंगे। और जो इसका एक्स्ट्रा आटा होगा उसको हम निकाल देंगे। सबसे पहले हम हाथ से जो इसका जॉइंट होता है, जॉइंट को हम इस तरीके से बंद करेंगे। जॉइंट से ही आपकी कचौड़ी खुलने का डर रहता है। इस तरीके से हम घुमाते हुए कचौड़ी को अच्छे से चारों साइड से कर लेंगे, जिससे हमारी कचौड़ी में बिल्कुल चारों साइड से अच्छे से मसाला भी भर जाएगा और बिल्कुल ऐसा नहीं लगेगा जब आप कचौड़ी को तोड़ेंगे कि कहीं मसाला है, कहीं आपकी कचौड़ी खाली है। बहुत ही अच्छी चारों साइड से एकदम बिल्कुल मसाला बन करके इसमें भर करके तैयार हो जाएगा। देखो आपको ज्वाइंट कहीं भी नहीं दिख रहा है, कहीं भी खुलने का डर नहीं है आपकी कचौड़ी का। नहीं तो कभी-कभी आप कचौड़ी बनाते हैं, फूलती है और आपकी जो कचौड़ी है फट जाती है। इसी तरीके से हम दूसरी लोई को लेंगे और उसकी भी हम कचौड़ी बना करके तैयार कर लेंगे। जब आप इस ट्रिक से अपनी कचौड़ी बनाएंगे तो जो आपकी कचौड़ी है बहुत ही अच्छी परफेक्ट बन करके तैयार होगी। यदि आप पहली बार भी बना रहे हैं तो भी जो आपकी कचौड़ी है बहुत ही अच्छी मसाले से भरी हुई और गुब्बारे की तरह फूली फूली एकदम बिल्कुल खस्ता बन करके तैयार होगी। देखो हम इस तरीके से इसको हम दबा दबा करके अच्छे से मसाले को चारों साइड कर देंगे। इसी तरीके से हम अपनी सारी कचौड़ियों को बना करके रख लेंगे और कढ़ाई में हम थोड़ा सा ऑयल गर्म होने के लिए रख देंगे। ऑयल को हमें बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म नहीं रखना है, बिल्कुल थोड़ा सा ही गर्म रखना है। जब ये हमारा थोड़ा सा ऑयल गर्म हो जाएगा तो हम इस तरीके से इसमें कचौड़ियाँ डाल देंगे। जितनी एक बार में हमारी कढ़ाई में आ जाएगी हम उस उतनी ही डाल देंगे और मीडियम या लो गैस पर हम इसको अच्छे से सेंक लेंगे। यदि आप इनको तेज़ गैस पर सेंकेंगे तो जो आपकी कचौड़ी है बिल्कुल भी अच्छी नहीं सेकेगी। देखो इस तरीके से कितनी अच्छी हमारी फूली फूली एकदम बिल्कुल कचौड़ी दिख रही है। और देखना हम जब इसको तोड़ के दिखाएंगे तो बिल्कुल सारे कचौड़ी के अंदर बिल्कुल एकदम मसाला भरा हुआ आपको दिखेगा और बहुत ही एकदम बिल्कुल खस्ता कचौड़ी बन करके तैयार होगी। आपको धीमी गैस पर इस तरीके से पलट पलट के कचौड़ी को अच्छे से सेंक लेना है, तभी जो आपकी कचौड़ी है एकदम बिल्कुल खस्ता परफेक्ट बन करके तैयार होगी। एक बैच को हमने तल करके तैयार कर लिया है। इसी तरीके से हम सारी कचौड़ियों को बना करके तैयार कर लेंगे। देखो ये हमारी कितनी अच्छी खस्ता कचौड़ी बन करके तैयार हो चुकी है। एक हम चाकू की मदद से इस तरीके से कट करके दिखाएंगे। देखो चारों साइड इसमें बिल्कुल मसाला भरा हुआ है। वाह, कितनी अच्छी कचौड़ी बन करके तैयार हो चुकी है। बहुत ही अच्छा इसके अंदर मसाला भरा हुआ है। आप इसे चटनी या टमाटर की आलू की सब्जी के साथ भी खा सकते हैं, या फिर आप ऐसे ही खा सकते हैं, रायता के साथ खा सकते हैं। जिस चीज़ में आपको कचौड़ी पसंद हो आप उसमें इसको खा सकते हो। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।